नमस्ते मैं हूँ सुरेश कुमारी कलवे और आप देख रहे हैं हिंदुस्तान न्यूज एंड टिप्स एक महिने में दूसरी बार भारते सेनाने नियंतन रेखा पार करके पाकिस्तान में अड़कंप मचा दिया है पाक मीडिया रिपोर्ट के मताबिक इंडियान आर्मी के जवान पियोके से आतंक्यों को पकड़ कर अपने साथ ले गए हैं भारते जवान करीब 600 मिटर दाखिल हुए और दो आतंक्यों को पकड़ कर अपनी सीमा में ले गए मजे की बात यह कि पाकिस्तानी आर्मी को इस पूरी घटना की खबर तक नहीं हुई और करीब दो घंटे बाद रावल पिंडी सेना हेड़क्वार्ट को इसकी रिपोर्ट दी गई उदर भारते सेना की तरप से इस मामले पर कोई परतिक्रिया नहीं आई है यह घटना सुकरवार रात की बताई जाती है इस दोरान नियंतनरेखा के पार से कुछ आतंक्यों ने भारते सीमा में गुस्पैट करने कोशिश की थी भारते सेना ने इस गुस्पैट को नाकाम करते हुए दो पाकिस्तानी आतंक्यों के रासत में ले लिया हालकि अभी तक सेना की तरप से ऐसी किसी कारवाई की पुष्टी नहीं की गई है मगर पाकिस्तान में इस घटना पर हाय तोबा मच गई है एक मैने पहले इस सेना के जवान नियंतनरेखा के पार जाकर कहीं आतंक्यों कुठा कर लाए थी हालकि तब पाक फोज को इस पूरे मामले की खबर मीडिया द्वारा ही मिली थी लेकिन अपने नाकामी छपाने के लिए पाक फोज ने चुपी सादली थी इस बार भी अपनी करिकरी से बचने के लिए बाजबकी फोज कुछ भी बोलने से बच रही है दरसल पिछले कुछ वक्त से पियोके को लेकर भारत बहुत जादा अकरामाख हुआ है उदर गरे मंत्री अमित साभी एलान कर चुके हैं की जम्मू कस्मीर से सिली पर सैल और आतंकों के सफाई के लिए बढ़ा अभ्यान चलाया जा रहा है भारते सेना के टारगेट पर सिर्फ घाटी के मुसल्मान आतंकी ही नहीं है उनकी पनागाओ पर भी सिधा एक्षन लिया जा रहा है जम्मू कस्मीर से दारत 378 ने के बाद पियम मोदी पहली बार जम्मू कस्मीर के दोरे पर पहुंच रहे हैं इस दोरान कोई एप्रिय घटना नहीं हो इसके लिए सुरक्सबल बहुत अधिक चोकनने हैं कस्मीर घाटी में मुसल्मान आतंकी की कबर तूट चुकी है और उनके सभी बड़े कमंडर ठोके जा चुके हैं इतने नहीं सुरक्सबल उन मुसल्मान सिलिपर सहल को भी निशाना बना रहे हैं जो आतंकीों के लिए संजीवलिय का काम करते हैं पाक मेडिया ने दावा किया है कि पियोके से पकड़े गए मुसल्मान आतंकीों को किसी अग्याती स्थान पर ले जाकर ठिकाने लगा दिया गया है भारते सेना ऐसी कारवाय ये खामुसी से कर रही है जबकि पाक आर्मी को इसकी बनक तक नहीं है आपको बता दे कि पिछले तीन दिनों में सेना ने छे मुसल्मान दैसत गर्दों को खुरो की खोज में चलता किया है जबकि कई सिली पर सेल को इरासत में लेने के साथ भारी मात्रा में गोला बारूद भी बरामद किया गया है इनमें दो आतंकी पाकिस्तान के मुसल्मान आतंकी बताये जाते हैं पाकिस्तान ने गुलाम कस्मीर में आतंक्यों के लॉंचिंग पैड तयार किये हैं पहले ये लॉंचिंग पैड एक से डेड किलोमेटर की दूरी पर मुझूद थे लेकिन अभी ने काफी पीछे ले जाय जा चुका है पाक फोज को डरे की इंडियन आर्मी आतंक्यों के ठिकानों को टार्गेट पर ले सकती है पर भारते सेना ने पिछले कुछ महिने से अपनी रननिल्टी में बड़ा बदलाव किया है आतंक्यों के भारते सीमा में गुस्पैट करने से पहले ही सेना या तो उन्हें सीमा पारी धेर कर रही है या फिर अस्पेसल दस्तानी अंतर्ण रेका के पार जाकर उनकी धर पकड़ कर रहा है जिनने पूच्ताच के बाद उनकी आखरी मंजिल तक बेज़ दिया जाता है भारते सेना की एरनीर की कारगर साबित हो रही है इस सेना सिर्फ सीमा पार के आतंक्यों में आड़कम मचा है बल्कि घाटी से आतंकी ट्रेनिंग लेने जाने वाले मुसल्मानों को पहले निप्टाया जा रहा है यही वज़े है कि अब सीमा पार से गुस्पैट की घटनाओं में काफी कमी आई है भारते सेना की इस कारवाई से पाकिस्तान भी बोखलाया हुआ है इसका कारवाई है कि फरवरी 2021 से दोनों देशों के बीट संगत्स्विराम का सम्झोता जारी है पाक सेना अपने आतंकीों को कवर फारिंग नहीं दे पा रही है जिसका फैदा भारते सेना उठा रही है और पाकिस्तान के मुसल्मान आतंक्यों को ठोका जा रहा है भारते सेना का विशेस दस्ता तो इन आतन क्यों का काल साबित हुआ है इसी के साथ अनुमती दोस्तो जै जवान जै किसान जै हिंद वंदे मात्रम